नमस्कार, मैं जीत और आप देख रहे हैं Do Politics. आपने ये वीडियो देखा, वीडियो पे कोई डेट नहीं है कि कब की है। और दूसरी बात यह भी है कि अरुणाचल के जिस हिस्से में ये स्कर्मिश हुआ, ये जो झड़प हुई है, वो अमूमन अभी के समय में कहा जाता है कि बर्फ़ से भरा होता है। इस कारण भी इस वीडियो को बोला जा रहा है कि ये पहले का है। तो भारत और चीन के ही सेनाओं के बीच के ये झड़प का, लेकिन अभी का ही है, मतलब 9 तारीख को जो यांग्त्से क्षेत्र में जो झड़प हुए है उसी का है, ये संदिग्ध है। साथ ही एक दो वीडियो और भी चल रहे हैं, आपने देखा होगा जो लद्दाख क्षेत्र का बताया जाता है जहाँ पे बर्फ़ अत्यधिक है, तो वो भी 9 तारीख का नहीं है, कुछ फैक्ट चेकर्स ने बताया है। लेकिन कुल मिलाकर जो अभी तक की जानकारी है उसके अनुसार यह है कि चीन के सैनिकों को लगा कि जिस एरिया में ये हुआ, यांग्त्से करके तवांग का क्षेत्र है अरुणाचल प्रदेश का, वहाँ पे इन्हें लगा कि गलवान की ही तरह वहाँ पे कोई अभी होगा नहीं और ये लोग आगे बढ़ेंगे। और जैसे जैसे ये लोग आगे सिर्फ बढ़ते नहीं है, ये एक तरह से बॉर्डर को भी, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है उसको भी ये लोग जो है स्टेटस को मेंटेन करने की जगह पुश करते रहते हैं इंडियन टेरिटरी में कि अब यहाँ तक हमारा हो गया। तो वो एक तरह से भारतीय सेना को या भारत की जो सरकार है उसको एक तरह से ये डेयर करने का एटीट्यूड है चीनियों का, या फिर इनका ये रहता है कि हम ऐसा कर लेंगे तुम क्या कर लोगे। और फिर भारत की मीडिया जो चीन परस्त है वो यहाँ पे अलग तरह का माहौल बनाने लगती है। तो एक तरह से भारत की सरकार पर एक दबाव बनाने की चेष्टा ये लोग करते रहते हैं। लेकिन इस बार ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि जितनी सैन्य उपस्थिति चीन के तरफ से है उतनी ही भारत की भी तरफ से है। गलवान के बाद क्या हुआ कि चीन वालों ने कुछ ढांचे बनाने आरंभ किए, वहाँ पे एक डिवीज़न लेवल का वहाँ पे सेट कर दिया अपना सैन्य मुख्यालय, वो सब हुआ। उसके बाद जो सदर्न पार्ट है पैंगोंगसो लेक का, उसके भी तरफ जो इन्होंने ब्रिजेज बना लिए और फिर हैवी मशीनरी इक्विपमेंट ये सब सैटेलाइट के उसमें दिखता रहता है। तो भारत ने भी कोविड के टाइम में आपको याद होगा कि भारत भी बहुत रैपिडली उधर इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है, और ये इंफ्रास्ट्रक्चर उस इवेंचुअलिटी के लिए है कि अगर चीन उधर से कुछ करने की चेष्टा करता है तो हमारे भी पास सेना को रसद पहुंचाने के लिए, हथियार पहुंचाने के लिए या ट्रूप्स के इमीडिएट मूवमेंट के लिए जो है हमारे पास भी इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ हो और हमें वहां जाने में कोई देरी ना लगे, विलंब ना लगे। चीन वाले भी उधर से कर रहे हैं, भारत वाले भी उधर से कर रहे हैं। तो अभी क्या हुआ कि ये लोग वही सोच रहे थे कि यहाँ पे कोई नहीं होगा और हम घुसेंगे और पुश कर देंगे बाउंड्री को या जो भी अपना प्रभाव जमाने के लिए। तो इन्हें जो है जिस तरह की मारपीट आपने अभी वीडियो में देखी है उस तरह की एक्चुअल मारपीट वहाँ पे हुई है। अलग-अलग स्रोतों से मिल रहे समाचार के अनुसार कम से कम तीन चार चीनी सैनिक जो है बुरी तरह से घायल है, उनके सर पे, स्कल पे बहुत ज़्यादा चोट लगी है। और आपने मीडिया में कुछ इस तरह की तस्वीरें भी देखी होंगी, बेसबॉल बैट है उस पर कांटे लगे हुए, इस तरह का चीज़। तो ये गलवान के भी समय में आया था, अभी के भी समय में आया है कि यहाँ पे क्या होता है कि फायरिंग आप कर नहीं सकते, लेकिन चीनियों का मन इतना बढ़ा हुआ है कि ये लोग घुस जाते हैं और बार बार जो है वो मतलब वहाँ की स्थिति में बदलाव करने की चेष्टा करते रहते हैं। तब यहाँ पे हाथापाई या ये लाठी डंडे से एकदम प्रिमिटिव स्टाइल से मारपीट होती है। तो जो आपने वीडियो में देखा वो एक्चुअल में है, वो 9 दिसंबर का है कि नहीं यह यह संदिग्ध है, जो भी है। तो उसमें भारतीय सैनिकों को भी चोट आई है, लेकिन किसी को सीरियस इंजरी अभी तक नहीं बताया गया है। राजनाथ सिंह ने पार्लियामेंट में भी बयान दिया है कि 20-25 लोग जो है उनकी तरफ से बुरी तरह से घायल हुए और भारत के भी कुछ सैनिक 10-12 के लगभग कहा जा रहा है कि उनको भी चोटें आई हैं, किसी की मृत्यु नहीं हुई है। और फिर दोनों पक्षों में वार्तालाप के बाद स्थिति जो है सामान्य बताई जाती है। अब 12 दिसंबर को यह समाचार बाहर आता है, 9 को ये घटित होता है। अब ये जो वामपंथियों को चुल मची रहती है कि भाई 9 को हुआ, 12 को बताया गया, वो भी बताया नहीं गया, हमें तो द हिंदू ने अगर ये खबर प्रकाशित नहीं की होगी तो आ, की होती तो हमें पता ही नहीं चलता। इन लोगों को इतनी चुल क्यों मची रहती है? और ये इस तरह के बयान केवल इसलिए देते हैं ताकि यहाँ की जनता में इस तरह का भाव जाए कि सरकार कुछ नहीं कर रही है, सरकार सीमा पर एकदम से एकदम असफल है और वहाँ कुछ नहीं कर रही है और आपको झूठ बोल रही है, आपसे छुपा रही है कि हम लोग तो एकदम चीन से एकदम तन करके बात कर रहे हैं। अब बात यह है कि हमारी सीमा बहुत लंबी है, उधर पाकिस्तान से समस्या है, खालिस्तानी एलिमेंट्स कुछ ना कुछ करते रहते हैं और इधर चीन जो है लगातार कुछ ना कुछ करता ही रहता है। तो क्या हर बात, क्योंकि ये एक झड़प थी, किसी की मृत्यु नहीं हुई, उस तरह का सीरियस था नहीं, इस तरह का जो भी अगर आपके मित्र कोई सेना में है या आप इस तरह के प्रोग्राम्स भी अगर देखते हैं, चाहे यूट्यूब हो या अन्य जगह पर, तो आपको पता होगा कि इस तरह की झड़प बहुत ही सामान्य है। ये कभी-कभी बॉर्डर में पेट्रोलिंग के समय, क्योंकि वहाँ पे कोई फिक्स्ड बाउंड्री नहीं है, तो कभी भारत के लोग उधर चले जाते हैं और कभी चाइना वाले इधर आ जाते हैं। हाँ, ऐसा कई बार होता है कि ये ऑर्गेनाइज तरीके से भी होता है, जानबूझकर भी किया जाता है। उसी तरह से किया गया तो उसको जो है भारतीय सेना ने जो है उसको जिस तरह से उत्तर देना था उस तरह से उन्होंने उत्तर दिया और स्थिति जो है सामान्य कर ली गई। तो क्या हर बार हर ऐसी झड़प को, क्योंकि आप यह भी रिपोर्ट पढ़ते होंगे कि 2022 में जून तक इतने बार जो है भारत और चीन की के सैनिकों का आमना सामना हुआ, इतने बार उधर से इधर लोग आ गए, इधर से उधर चले गए, ये सारी रिपोर्ट्स आती रहती हैं। तो क्या हर बार ऐसी रिपोर्ट सार्वजनिक होना आवश्यक है? नहीं।
क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो उस स्तर पे ही निपटा ली जाती हैं। जब तक कुछ विशेष नहीं हो जाता है जिसमें रक्षा मंत्रालय को या गृह मंत्रालय को, जो अगर इंटरनल बातों की मैं बात करूं, उसमें अगर रिपोर्ट देनी हो तब दी जाती है, अन्यथा आर्मी एक प्रेस रिलीज जो है जारी कर देती है कि भाई इस तरह से ऐसे ऐसे हुआ, कोई कैजुअलिटी नहीं हुई, इसके बाद समाप्त हो जाता है। तो ऐसा ही इस केस में भी हुआ है। इसके आगे न कुछ है न बताने की आवश्यकता है। अब है कि चीन ने ऐसा क्यों किया। अभी ये जो हुआ है, चीन में अभी कोविड को लेके आप लोगों ने देखा होगा कि लगातार हर दिन प्रोटेस्ट हो रहे हैं। सरकार सर्विलांस करना चाहती है, कैमरे से देखना चाहती है या अन्य तरीके से कुछ कुछ करते रहना चाहती है। तो उसमें क्या होता है कि ये लोग, अब जनता वहाँ की उब गई है और लगातार इतने विरोध प्रदर्शन हुए कि हम ठीक है, हम मार खाएंगे, जो भी होना है वो सब हम करेंगे, लेकिन हम तुम्हारे ये जो ज़ीरो कोविड पॉलिसी है उसको नहीं मानने वाले। और ये सारी चीज़ें सोशल मीडिया के माध्यम से विश्व में बाहर जा रही है, जिसपे शी जिनपिंग जो है एक कमज़ोर स्थिति में दिख रहा है। तो जो मैचो मैन की इमेज लेके घूम रहा हो कि हम किसी से नहीं डरते, उसका अपने ही घर में इस तरह की हालत हो जाना, ऐसी स्थिति में उसका दिखना, तो उसको कुछ और चाहिए अपनी जनता को आश्वस्त करने के लिए। और दूसरी चीज़ कि अभी हाल ही में उत्तराखंड में जो है युद्धाभ्यास हुआ भारतीय सेना और अमेरिकी सेना के साथ, तो उसको भी इसने बताया कि उन्नीस सौ तिरसठ और उन्नीस सौ एक और है डेट, उसके जो समझौते हुए हैं उसके अनुसार इन समझौतों का उल्लंघन कर रही है भारतीय सेना। भारतीय सेना अपने इलाके में, अपने क्षेत्र में, अपने जो संप्रभु क्षेत्र है भारत का, उसके अंदर अमेरिका के साथ या किसी के भी साथ कोई भी युद्धाभ्यास करने को स्वतंत्र है। उससे ये बायलैटरल बातें हैं, इससे तीसरी पार्टी को कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। और ये बात रक्षा मंत्रालय ने भी स्पष्ट कर दिया चीनियों को कि इसमें तुम्हारा कुछ है ही नहीं, तुम क्यों बाहर से मतलब भौंक रहे हो। तो ये सब जब होता है तब चीन को लग रहा है कि नहीं, मेरा मैचो मैन वाला छवि तो फिर वो डेढ़ फुट वाला हो जाएगा, तो ये कैसे काम चलेगा। तब ये लोग पुश बैक करते हैं कि जितनी तू तू मेरी हो रही है उधर, तो हम भी इधर कुछ कुछ कर दें। और द हिंदू वालों ने तो पैसा ले लेकर चीन वालों का उनका एक तरह से प्रोपेगेंडा छा, छापा है एडवर्टोरियल के नाम पे। आप गलवान के समय का हिंदू का अखबार निकाल लीजिए, उसमें तो फुल पेज चीन का उन्होंने छापा हुआ है। तो जो इस तरह के कॉम्प्रोमाइज्ड अखबार होते हैं तो उनके लिए ऐसी एक बिना काम की घटना जिसमें कोई कैजुअलिटी नहीं है, कुछ नहीं है, थोड़ी चोटें आई, झड़प हुए हैं, उसको राष्ट्रीय सुरक्षा का इतना बड़ा सामरिक मुद्दा बना के पेश करना, तो पता चलता है कि इसमें जो है उनकी मतलब एक तरह से कोई कोई एजेंडा जो है छुपा हुआ है। और द हिंदू ने ही क्यों ब्रेक की, बाकी चैनल क्यों नहीं ब्रेक करता है? तो आपको पता चलना चाहिए कि इनको सूचना कहाँ से आ रही है।
अब जो ये तवांग का क्षेत्र है वो है क्या? देखिए, तिब्बत को ये जो वन चाइना पॉलिसी है चीन वालों की कि ताइवान भी मेरा है, तिब्बत भी मेरा है, फिर ये साउथ चाइना सी में जितनी चीज़ें दिखती है मतलब समुद्र के पानी को भी अपना कहने लगते हैं। तो ये वन चाइना पॉलिसी में तिब्बत, जो कि एक तिब्बत की गवर्नमेंट इन एग्जाइल भारत में धर्मशाला में है और दलाई लामा हो गए, ये सब हैं, तो ये हमेशा से तिब्बत को अपने प्रभाव क्षेत्र में रखने के लिए इसके पास जो है एक ही तरीका है कि ये तवांग का क्षेत्र जो है इनके पास रहे, इनके नियंत्रण में रहे। और तवांग ही नहीं, पूरे अरुणाचल प्रदेश को चीन जो है अपना दावा उस पर करता रहता है। अंग्रेज़ों ने क्या किया वो बॉर्डर बांटने में, वो सब इतिहास की बातें, हम उस पर नहीं जाएंगे, लेकिन चीन का इंटेंट जो आज के समय में है वो यही है, और आज से नहीं लंबे समय से है कि ये पुश करते रहते हैं कि नहीं, हम इस लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को हम नहीं मानते, पूरा अरुणाचल प्रदेश जो है, फिर स्टेपल्ड वीजा और तमाम तरह की नौटंकियां आपने देखी होंगी। यांग्त्से जो है उसमें ये दिनानुदिन कुछ ना कुछ तीन पाँच करके हमेशा भारत को जो है डीस्टेबलाइज करने का या डीस्टेबलाइज दिखाने का, मीडिया वाले बोलेंगे कि देखो यहाँ पे तो विवाद है, विवाद की स्थिति है, यहाँ पे चीन वाले आगे, तो ये डिस्कशंस जो है अनवरत भारतीय समाज में चलता रहे, यह उनकी जो है मंशा है और उसमें वो काफ़ी हद तक मुझे लगता है कि सफल भी होते रहे। और अभी विंटर सेशन भी चल रहा है पार्लियामेंट का, तो दो तीन डिसरप्शंस होंगे, सरकार को जो बिल लाना होगा वो ला नहीं पाएगी और सरकार का फिर विपक्ष जो है बोलेगा कि हमें जवाब देने नहीं दिया गया, वॉकआउट्स होंगे। तो एक तरह से पॉलिसी लेवल पे भी एक तरह से टारगेट हो रहा है बॉर्डर के मुद्दों को लेकर अन्य पॉलिसीज को को भी इन्फ्लुएंस करने की या उसको रोकने की चेष्टा की जा रही है। गलवान जो हुआ था जून 2020 में, उसमें 20 तो हमारी तरफ के सैनिक जो है बलिदान हुए थे और नंबर अभी तक चीन वाले नहीं देते, लेकिन 135 से 150 के लगभग बताया जाता है कि चीन वाले भी उसमें मरे थे। उसके बाद स्थिति बहुत ही आप कह सकते हैं कि उससे पहले डोकलाम हुआ था, उसमें भी मतलब ट्राई जंक्शन है, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा परेशानी हुई थी। फिर यूएस का थोड़ा सा सपोर्ट मिला था, तब जो है इंडिया वहाँ से हटा नहीं। और उसके बाद जब गलवान होता है, उसके बाद 16 राउंड बातें हुई, मतलब भारत और चीन के फ्लैग मीटिंग्स ये सब कहा जाता है। तो उसके बाद फिर गोगरा, गलवान हो गया, पेंगोंग हो गया और एक हॉट स्प्रिंग्स है, ये चारों एरियाज़ में ट्रूप्स को मतलब डी एस्केलेशन के एफर्ट्स हुए और वहाँ पे बोला गया कि जैसे पहले स्थिति थी वैसे बनाई जाए। हालांकि अभी भी जो जून 2020 के पहले की स्थिति थी वहाँ अभी भी उस तरह की स्थिति नहीं बनी है, लेकिन एक सीमा तक कहा जाता है कि वहाँ चीज़ें जो है शांत हो गई और मतलब शांति के प्रयास जितने किए गए उसमें एक हद तक सफलता हमें मिली है।
अब अब प्रश्न आता है कि वामपंथी क्यों रोते हैं कि भाई हमें नहीं बताया गया। ये इसलिए रोते हैं क्योंकि इन्हें चाहिए कि ये जो ही रियल टाइम में हो रहा है तभी अगर हमारे पास समाचार आ जाएंगे तो हम उस विषय को एक्सप्लॉइट करके हम मीडिया में narrative चला के जो पॉइंट फाइव फ्रंट की बात जो जनरल रावत किया करते थे उनको एक्टिवेट किया जा सके। क्या इस तरह के छोटे-छोटे पायलट प्रोजेक्ट्स देश में जो है चल रहे हैं, स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट करना, मतलब किसी तरह से ऐसा कर दो कि सरकार इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों मतलब स्थितियों में उलझी हुई दिखे, और फिर वही है कि पॉलिसी लेवल की बातें या जो रिफॉर्मेशन की रिफॉर्म्स लाने की बातें चल रही हैं राष्ट्र में अलग-अलग विषयों को, उस पर जो है एक तरह से स्थिति जो है वो, वो थम जाए। तो इस तरह का इनका विचार है, इसीलिए इनको, इनको चाहिए कि नहीं क्या हो रहा है बॉर्डर पे हमें रियल टाइम में चाहिए, खाली बॉर्डर की इनको चिंता है, बाकी टाइम। और वो भी सरकार जब सरकार जब बताएगी कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये छोटी मोटी बात, तो वो नहीं मानेंगे। और फिर इनको दिखेगा कि नहीं सेना ने कोई वीडियो मान लीजिए कि जारी कर दिया, तब बोलेंगे हाँ जय हिंद की सेना सेना, मतलब ये एक मुखौटा है और ये मुखौटा पहनने को इनको विवश किया गया वो सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक के बाद कि ये लो, ये तो है, सामने है सबूत और इस पे देख के बोलो, तब ये भारत माता की जय भी बोलने लगते हैं सिर्फ दिखावे के लिए। लेकिन इनका कभी भी मतलब वही होता है ना कि मन से ये ऐसा करना चाह रहे हो, ऐसा कभी नहीं होता। अब वायर वाले एक अलग धुन में है, उन्होंने एक लेख प्रकाशित किया है कि अभी जो तवांग क्षेत्र में हुआ है उसको देखकर हमें ये लगता है कि आने वाले समय में चीन ही तय करेगा कि युद्ध कैसे लड़ा जाए और शांति की बात कैसे की जाए। अभी तक तो वायर के जो मतलब यूएस नागरिक चीफ है सिद्धार्थ राजन जी, अभी तक तो उन्होंने ऐसा नहीं डिक्टेट किया है। जो वो जैसा कर रहे थे वो लंबे समय से प्रधानमंत्री मोदी के आने के बाद से किस स्थिति में चीन है वो हम और आप देख रहे हैं, और उनकी स्थिति क्या है और कौन टर्म्स डिक्टेट कर रहा है, या क्या चीन जो है पहले की तरह कि यहाँ तो घास भी नहीं उगती तो सियाचिन का हिस्सा दे रहे हैं, लद्दाख दे रही, जो कांग्रेस वाले बांटा करते थे, क्या वही स्थिति आज भी है? ये जो कांग्रेस वाले हैं, ये वायर वायर जिनके शाह पे नाचता है, वो बताए ना, कभी बताएं कि 2008 में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है Chinese communist party, मतलब एक तरह से चीन की सरकार और भारत के कांग्रेस के बीच क्यों हुई थी? 2008 के बीजिंग ओलंपिक में सोनिया गांधी को, राहुल गांधी को क्यों बुलाया गया था? हेड ऑफ स्टेट तो मनमोहन सिंह थे, उनको क्यों नहीं बुलाया गया था?
जब डोकलाम चल रहा था तो राहुल गांधी किससे मिलने गए थे? क्या चाइनीज राजनयिक से वो नहीं मिले थे? तो एक कॉम्प्रोमाइज्ड सिस्टम जो पहले से था वो अब भले सत्ता में नहीं है, लेकिन ये लोग उन बातों को लेकर के ये भारतीय जनता में अविश्वास पैदा करना चाह रहे हैं कि भाई ऐसे नहीं चलेगा, ये जो देश है ये लोग मोदी जो है बेच रहा है और ऐसे नहीं चलेगा। अब चुनाव आ रहे हैं, आपको आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि देश के लिए कौन सही है। देश के लिए कौन सही है? राहुल गांधी, जो कितनी बार चीनी दूतावास में जाता है, प्रोटोकॉल होने के बाद भी वो गृह मंत्रालय को रिपोर्ट तक नहीं देता है कि वो कितनी बार मिलने गया है, क्या करने के लिए गया है, जबकि ये सब बताना होता है। खैर, तो आ, आप ही सोचिए ना कि ओवैसी को या प्रकाश राज को या ऐसे लोगों को ये जानकारी क्यों चाहिए। मैंने पहले भी कहा कि इस तरह की चीज़ें घटित होती रहती हैं, ये लगातार चलती रहती हैं। फिर भी क्या हर घटना, मान लीजिए ओवैसी के पास ये जानकारी आ गई, उसके आगे वो क्या करेगा? ये मान लीजिए कि 9 तारीख को आ जाता कि जहाँ पे स्कर्मिश हुई, झड़प हुई और उसके बाद भारतीय सेना एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर देती कि ऐसा ऐसा हुआ है, 50 चाइनीज ट्रूप थे, 50 भारत के ट्रूप थे और उनके बीच झड़प हुई और बेसबॉल बैट से जो है हमला किया, कुछ के सर इधर के फूटे, कुछ के उधर के फूटे और चला गया। इस जानकारी का ओवैसी क्या करेगा? क्या वो मिलिट्री प्लानर है? क्या करेगा इस जानकारी का? क्योंकि कुछ जानकारी होती है जो आपके पास आई और उसके बाद आपको क्या करना है आपको पता नहीं है। जैसे कि आपको कोई बताए कि ब्लू के बहत्तर शेड होते हैं, तो मैं क्या करूं उस जानकारी का कि टर्कोइस है, ब्लू है, नेवी ब्लू है, डार्क ब्लू है, पर्पल की तरफ जाता हुआ ब्लू है, उस जानकारी का मैं करूं क्या? ये नॉनसेंस वैल्यू की चीजें होती हैं। और हाँ, ये करेगा वही, कुछ पॉजिटिव उसको नहीं करना, इसको करना है नेगेटिव, उसका उसका फायदा उठा के बिना काम का उसको मैग्नीफाई करेगा, एम्पलीफाई करेगा और बताएगा कि भारत तो भैया चीन वाले आ गए आपकी सीमा पे। भाई सीमा ही चीन के साथ है तो वहां यूएसए वाले थोड़े आएंगे सीमा पे। और चीन का नेचर क्या भारतीय जनता नहीं जानती कि वो क्या करता रहता है? तो आपको ये पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन क्यों चाहिए, 9 तारीख को ही क्यों चाहिए? तो जनता को इस विषय पर सोचना होगा कि ऐसे लोग तुरंत जानकारी क्यों मंगाना चाहते हैं। देखिए, वैश्विक परिस्थितियां जो बन रही हैं और भारत चीन सीमा पर जो परिस्थिति है उस पर भी चर्चा करना आवश्यक हो जाता है इस संदर्भ में कि एक कॉम्प्रोमाइज्ड इंडिया, और कॉम्प्रोमाइज से तात्पर्य यह है कि यहाँ की गवर्नेंस वीक लगे, यहाँ की सरकार जो है आपको लगे कि नहीं ये मैनेज नहीं कर पा रही है चीज़ों को, और जब मैनेज नहीं करेगा तो पता चलेगा कि आप माहौल बना सकते हैं कि यहाँ कोई निवेश ना करे। आर्थिक रूप से भारत अगर आगे बढ़ रहा है, पूरी दुनिया जो है एक परसेंट दो परसेंट के ग्रोथ रेट पे है या नेगेटिव ग्रोथ में जा रही है, अमेरिका ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर छाप दिए हैं, उसका कोई बेसिस नहीं है, वहाँ पे एक मैसिव रिसेशन जो है छः महीने में आने की संभावना है। भारत का भविष्य उज्जवल दिख रहा है, रूस उसकी सुन नहीं रहा है, भारत रूस के मुद्दे पे अमेरिका की नहीं सुन रहा है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो भारत को एक अपनी रीढ़ तलाशता और अपनी रीढ़ को पहचान कर स्ट्रेट खड़ा हुआ होता राष्ट्र दिखता है वहाँ पे भारत। अब ऐसा भारत जो है ऐसे वैश्विक शक्तियों को या पश्चिमी राष्ट्रों को पसंद नहीं आता कि इनको तो हम चलाते थे, इनकी फॉरेन पॉलिसीज क्या होगी वो तो हम डिक्टेट करते थे कि भाई तुम ऐसा करो, चीन ने ऐसा किया, अच्छा तुम ऐसा कह सकते हो, हम तुम्हारे पीछे हैं या इस मुद्दे पर हम तुम्हारे साथ नहीं हैं, यूएन में तुम्हें कहाँ वोट करना है, किस बात को रिकॉग्नाइज, तो इस तरह की चीज़ें भारत की पूरी फॉरेन पॉलिसी इन्फ्लुएंस्ड होती थी। वेस्ट कैसे डिक्टेट करेगा, अमेरिका का इस बात पे क्या विचार है, उसको लेके भारत पिछलग्गू की तरह जाता था। अब भारत की फॉरेन पॉलिसी जो है एक तरह से आप कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंट हो गई, स्वतंत्र है, वो अपने जो हित है उसको देखती है। तो ऐसा भारत जो है किसी को भी पसंद नहीं आ रहा है, किसी को भी जच नहीं रहा है। इसलिए भारत को ये चाहते हैं कि एक डीस्टेबलाइज्ड डेमोक्रेसी रहे, ये उलझा रहे कि भारत पाकिस्तान में क्या चल रहा है, भारत चीन में क्या चल रहा है, और तब जो है भारत पर यूक्रेन को लेके या अन्य चीज़ों को लेकर उस पर दबाव बनाया जा सके और फिर उसको एक तरह से बार्गेनिंग टेबल पे लाया जा सके कि देखो चीन तुम पे कर रहा है, अगर तुम यूक्रेन वाले पे रूस का साथ छोड़ दो तो हम तुम्हारा इस तरह से साथ देंगे। इस तरह की चीज़ें यहाँ पे की जा रही। हालांकि ये बात अलग है कि यूक्रेन वाले मामले में भारत और चाइना एक ही तरफ दिखते हैं, वो रूस के साथ खड़े दिखते हैं, लेकिन चाइना का अलग उसमें इंटरेस्ट है, भारत का अलग है। फिर भी यहाँ पर पश्चिमी राष्ट्र, जो एस जयशंकर ने भी कई बार कहा है कि यूरोप को ऐसा क्यों लगता है कि यूरोप की प्रॉब्लम जो है पूरे दुनिया की प्रॉब्लम है और पूरे दुनिया की प्रॉब्लम यूरोप की प्रॉब्लम नहीं है। यूरोप तो हमारा जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, हम टेररिज्म बता रहे थे लंबे समय से, और जब तक पश्चिमी राष्ट्रों में जब तक बम धमाके होने आरंभ नहीं हुए तब तक तो आप कॉन्फ्लिक्ट बोलते थे।
उसको आप टेररिज्म एज ए थ्रेट को रिकॉग्नाइज भी नहीं कर रहे थे, उसको बोल रहे तुम्हारा भारत पाकिस्तान के बीच तो छिटमुट झड़प हो रही, युद्ध भी नहीं मान रहे, उसको कॉन्फ्लिक्ट बोल रहे हैं या विवाद की स्थिति है, इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया जाता था। तो आप जो है, आपकी थॉट प्रोसेस तो वहां से आ रही है, तो हम क्यों उसी को ढोते रहे? आज अगर हम इस स्थिति में पहुंचे हैं कि हम बेहतर कर सकते हैं, हम अपने लिए सोच सकते हैं। ये जो ग्लोबल मोनोपोली है कुछ राष्ट्रों की, तो उसको कभी भी वामपंथियों की विचारधारा से स्वतंत्र राष्ट्र भारत जो है वो पसंद नहीं आएगा। इसलिए वो किसी न किसी तरह से चाह रहे हैं कि भारत हमेशा ही पूरे विश्व को और वैसे वैसी शक्तियों को जो इनके साथ कुछ संबंध बनाना चाहते हैं, जो समझौते करना चाहते हैं, उसको लेकर के संदिग्ध राष्ट्र की स्थिति में ये बना रहे कि भाई यहाँ पे कोई व्यापार करने ना जाए, यहाँ पे कोई दूसरे तरह के समझौते करने ना जाए, क्योंकि भारत जो है स्टेबल कंट्री नहीं है। और आपने देखा होगा कि ये लोग तरह तरह के इंडिसेस जो है पब्लिश करते रहते हैं कि पत्रकारों को लेके जो भारत जो है सबसे घटिया जगह है, शिक्षा में भारत जो है अफगानिस्तान और पाकिस्तान से नीचे है, डेमोक्रेसी का इंडेक्स निकालेंगे कि वहाँ पे जो है वो एक तरह से आप कह सकते हैं कि सरकार तो चुनी हुई है लेकिन वहाँ तानाशाही चल रही है। तो जिस सरकार को लोगों ने चुना है, दो बार चुना है, उसको ये बोलते हैं कि तानाशाही है। इनके इनकी परिभाषाएं भी इनकी अपनी होती है, इसका कोई वास्तविकता से लेना देना नहीं होता है। तो इन चीज़ों को, इन डॉट्स को आप सबको कनेक्ट करके देखेंगे कि चीन का अलग इसमें इंटेंट है, उसकी उसके अपने हित हैं, अमेरिका ऐसा क्यों कर रहा है उसका अपना हित है, ईयू है वो ऐसा क्यों कर रहा है उसका अपना हित है। तो ये चाहते हैं कि चारों तरफ से भारत को बाकी जो कुत्ते की तरह नोच खाने की फिराक में लगे हुए रहते हैं, और भारत अभी तो वैसा होते हुए मतलब उनको उस तरह से अलाउ नहीं कर रहा है कि तुम हमारे साथ ऐसा कर सको। पहले की गवर्नमेंट्स कॉम्प्रोमाइज़ थी एक हद तक और वो उनके डिक्टेट किए हुए टर्म्स से चलते थे, अब भारत ऐसा नहीं है। भारत एक ऐसा अकेला राष्ट्र है जहां मीडिया का एक हिस्सा और जनता या नेतृत्व का, मतलब नेतृत्व मतलब अलग-अलग पार्टियों के नेतृत्व, उनमें से कुछ लोग जो है वो चाहते हैं कि भारत चीन से हार जाए, भारत पाकिस्तान से छोटा दिखे, भारत इतना सर ना उठाए। और ऐसे विलक्षण मतलब देश मुझे नहीं लगता है ग्लोब पे और भी होंगे जहां के लोग केवल इसलिए कि हम जिसको नहीं चाहते हैं वो सत्ता में कैसे है, मतलब उसको 100% वोट नहीं मिले तो इसका मतलब है कि वो सबका प्रधानमंत्री नहीं है, not my prime minister not my president करके ये सब करते रहते हैं। तो इनको इतना भाव क्यों दिया जा रहा है, ये ऐसे कैसे हो गए, हमने तो इन्हें चुना नहीं है। तो ये चाहते हैं कि नहीं, ये अब जो भी करेगा हम उसका विरोध करेंगे और उसके लिए राष्ट्र रहे ना रहे कोई मतलब नहीं है। हमें मोदी नहीं चाहिए वहां पे, हमें भाजपा वहां पर नहीं चाहिए। इस कारण से ये अपने ही राष्ट्र की सुरक्षा से चाहते हैं कि खिलवाड़ हो, ये चाहते हैं कि चीन हमारी सीमा में घुस जाए और तब हम कह सकें कि मोदी तो कुछ नहीं कर रहा है, मोदी तो डींगे हाँकता है, मोदी तो खाली झूठ बोलता रहता है कि हम यहाँ पे इतने करोड़ का राफेल खरीदने, हम यहाँ पे, और तब हम कह सके कि नहीं सब झूठ था, इन्होंने सब पैसे खा लिए। और उस तरह के इनके पास कोई साक्ष्य मिल नहीं रहे हैं, इसलिए ये narrative का, फेक narrative का और वही तिल को ताड़ बनाने का उस तरह की प्रक्रिया को उसको अपनाने की चेष्टा ये करते रहते हैं। लेकिन हमें ऐसे narrative को लेकर विचलित नहीं होना है। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो ये मतलब ऑलमोस्ट डेली नहीं तो वीकली ये होती रहती हैं और इन सब को आर्मी के छोटे-छोटे वहाँ पे यूनिट्स हैं, वहाँ के लोग हैं, हमारे ऑफिसर्स हैं, अधिकारी हैं, जवान हैं, वो अपनी जान के दम पर सिर्फ इस तरह का मतलब इस तरह का वाहियात narrative ना चले, ये सब को लेकर उन्हें भी पता है कि इधर क्या मतलब मूर्खतापूर्ण डिबेट चलते रहते हैं, लेकिन वो वहाँ पर हैं और हमें उनको लेकर अपना विश्वास उनमें जताना चाहिए कि नहीं भाई, आप वो संभालो, वो आपका डोमेन है, आप उधर रहो और हम आपके साथ एकजुट और प्रतिबद्ध होकर आपके साथ, आपके पीछे हम आपके समर्थन में खड़े हैं। और इस तरह के स्टैंड दिखता है वास्तव में, और यह भी वामपंथियों को बहुत ही सताता है। आगे इस पर क्या होगा वो हम नहीं जानते। दोनों साइड जो है लगातार बातचीत में इंगेज करता है और ये एक रूटीन प्रक्रिया है, वो सब होगा। और आ, हम आशा करते हैं कि वहाँ शांति की स्थिति बने और जिस तरह का स्टेटस को था उस तरह पे लौटे और आ, ये मारपीट की स्थिति की किसी का सर फूट रहा है, किसी का कुछ और, ये सब ना हो। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में अवश्य बताएं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।